हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? तो आज की इस वीडियो में अपन कुछ पढ़ने वाले बातें नहीं करेंगे, थोड़ी सी ऐसी बातें करेंगे जो मतलब मेरे पास कुछ मैसेज आए कि भैया डिस्ट्रक्शन हो रहा है, ये वो फरवरी का महीना चल रहा है, थोड़ा सा डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो उस पर थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। तो भैया डिस्ट्रक्शन किस चीज़ का हो रहा है, सीधी सी बात है, मतलब फरवरी की, मतलब उसने नाम लिया मेरे को, किसी ने मैसेज किया तो बोला कि भैया फरवरी का महीना चल रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, इस पर कुछ बताओ हमें। तो बताने की बात यह है भैया कि अगर आप मर पड़ के है ना, ठीक है, मर पड़ के एग्जाम का आपका टाइम है, ठीक है, दो महीने एग्जाम के अंदर बचे हैं, ढाई महीने मान लो, तो अगर मर पड़ के आप एग्जाम क्लियर कर लोगे तो फिर अगली साल का फरवरी अच्छा मनेगा आपका, ठीक है। और अगर इस साल आप मर पड़ के अगर मना भी लिया आपने अच्छा, ठीक है, पहली बात तो हाँ नहीं बोल रही वो, ठीक है, नहीं या फिर नहीं बोल रहा, अगर बोल भी दिया उसने, ठीक है, लड़के तो बोल ही देते हैं हाँ ना, लड़कियां नहीं बोलेंगी हाँ, और अगर बोल भी दिया ना तो भैया अगला वैलेंटाइन डे है ना, अगला वैलेंटाइन डे मतलब अगली जो फरवरी है ना, वो फिर वो किसी और के साथ मनाएगा, फिर मनाएगी, ठीक है। तो अगर आप इस बार नहीं पढ़ोगे ना, ठीक है, तो फिर अगली अगली साल आपको पढ़ना पड़ेगा, नीट तो क्लियर करनी पड़ेगी ना, या फिर कोई और ऑप्शन आपको, कोई कोर्स, कोर्स दूसरा कोर्स चूज करना पड़ेगा, वहां पर आपका मन नहीं लगेगा, वो बहुत सारी चीजें होंगी, तो पढ़ना तो पड़ेगा ना, पढ़ना तो पड़ेगा। या फिर आप, या तो फिर आप लास्ट महीने के अंदर जाके पढ़ोगे, अप्रैल के अंदर, फिर ये सोचोगे यार कि पहले पढ़ लेते तो ये सारा कोर्स अपन कर सकते थे, अपन को आता तो है लेकिन अभी टाइम नहीं बचा, ये सारी चीजें फिर होंगी, ठीक है। अभी ये सारी चीजें फिर आपके दिमाग में आएंगी, ये अप्रैल के अंदर आएंगी फिर दिमाग में, ठीक है। तो इससे पहले है कि अभी टाइम है अपने पास, ढाई महीने का टाइम है, तो उसके अंदर कर लें, ठीक है। ये वैलेंटाइन डे तो हर साल आते हैं, ठीक है, ये जो डे है, रोज डे, ये फलाना डे, डिस्क डे, ये हर हर साल आएंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि भैया ये लास्ट साल होगी जिसके अंदर ये डे आ रहे हैं, ये हर साल आएंगे, मतलब ये खत्म नहीं होने वाला, ये ट्रेंड अब ये तो बढ़ रहा है ना, ये चलेगा, ये तो निब्बा निब्बी वाला खेल ये तो बढ़ेगा ना, कम तो होना नहीं है। तो ये आप अगले साल कर लेना ना, अभी मतलब करने की कोई इतनी जरूरत नहीं है। तो सीधी सी बात ये है कि भैया फरवरी जो चल रही है ना, इसको पढ़ने के लिए काम में लीजिए, ठीक है। तो आप मैसेज वैसेज ना करें, स्नैप ना भेजें किसी को, या फिर जो व्हाट्सएप पे जो टेक्स्ट वेक्स्ट है वो जो भी होते हैं वो ना भेजें किसी को, और अच्छे से अपनी पढ़ाई करते रहें, बुक्स के साथ में ही अपना वैलेंटाइन डे मना लें, ठीक है। उन्हीं को प्रपोज कर लें, उन्हीं को वही आपको एक्सेप्ट करेंगी सात मई को, ठीक है। उसके बाद में आपका रिजल्ट आ जाएगा, तो फिर आपको मेडिकल कॉलेज मिल जाएगी एक बार, उसके बाद में आपकी अगली फरवरी आप जैसे चाहो वैसे मना सकते हो। लेकिन इस बार आप, इस बार आप एग्जाम पर पूरा फोकस्ड रहो, ठीक है, और अच्छे से पढ़ाई करते रहो। ये सारी बातें कोई मैटर नहीं करती यार, है ना, कि मतलब ये मतलब मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, इसका तो मेरे साथ सच्चा प्यार है, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। इस बार है ना आप उसको बोला, या इस अभी आप उसको देख रहे हो इसलिए वो आपको पसंद है, ठीक है। अभी मतलब जिस एरिया के अंदर आप रह रहे हो ना, वहां पर आपको वो अच्छी लग रही है, ठीक है, सीधी सी बात ये है ना, आप मतलब वो सच्चा वच्चा प्यार है ना, आप मतलब वो कहने की बात है ना, कहीं और जाओगे ना तो वहां पर आपको वहां पर कोई दूसरा प्यार हो जाएगा ना। तो ये मतलब सारी बातें ऐसी ही हैं, इन पर ज्यादा फो-, ज्यादा फोकस इन पर मत दो। सीधी सी बात यह है कि पढ़ाई पर अभी फोकस कर लो, ढाई महीने की बात है, है ना। और तो वैलेंटाइन डे जब चाहे वो जब मन सकता है ना, तो ऐसा नहीं है कि चौदह फरवरी कोई फिक्स कर दी यार, मतलब अपन जब कॉलेज में जाएंगे तब मना लेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। और बाकी ऐसे इन सब चीज़ों में मत पड़ो, कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। और बोला कि यार मतलब एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, नहीं एक्सपीरियंस कुछ नहीं है, बस बता रहा हूँ कि भैया इन चक्करों में कुछ नहीं पड़ा है और अच्छे से पढ़ते रहो और एग्ज़ाम क्लियर कर लो पहले, उसके बाद में अगले साल से अपन वैलेंटाइन डे, अपन नहीं आप वैलेंटाइन डे मना लेना, ठीक है। और मतलब किसी को मैसेज वैसेज मत करो, और मतलब मेरे को तो कर लो, वैसे मैं नहीं डाउट वाउट के लिए, मतलब किसी और को, मतलब कोई कोई लड़का किसी लड़के को कर रहा है, कोई लड़की किसी लड़के को कर रही है, ये सब मत करो। अभी टाइम बहुत कम बचा है एग्जाम के अंदर। बायोलॉजी केमिस्ट्री फिजिक्स पर थोड़ा सा फोकस रख के कर लोगे काम तो एग्जाम अच्छे से निकल जाएगी और एक मेडिकल सीट मिल जाएगी, ठीक है। मतलब अभी आप तैयारी तो अगर खुद की तैयारी रहेगी ना, देखो सीट मिलना या नहीं मिलना वो थोड़ा सा मतलब उसके अंदर लक फैक्टर भी काम करता है, सीधी सी बात ये है। लेकिन भैया अगर आपकी तैयारी पूरी रहेगी ना तो मतलब ये तो रहेगा ना कि हाँ यार अपन ने चलो नहीं मिली अपन को, लेकिन तैयारी तो की थी ना। लेकिन अगर फिर अगर अपन ने तैयारी नहीं की, की होगी ना तो फिर ये रहेगा कि यार काश उस टाइम पर अपन पढ़ लेते हैं ना। अगर मान लो ये मान लो कि आप ये टाइम वेस्ट कर रहे हो और उस आप प्रपोज करो उसको और वो हाँ ना बोले आपको, ठीक है, तो फिर क्या होगा, टाइम भी वेस्ट कर दिया, ठीक है, लड़की भी गई, या फिर लड़का भी गया हाथ से और एग्जाम भी गई, सारी चीजें हो जाएंगी। अगर आप पढ़ लोगे, अभी पढ़ लोगे तो क्या होगा, तो क्या होगा, एग्जाम भी क्लियर हो जाएगी, ठीक है, मेडिकल कॉलेज में चले जाओगे और साथ में डॉक्टर भी आएगी, ठीक है, या फिर आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें ना, मतलब कितने सारे बेनिफिट्स हैं। ढाई महीने पढ़ लोगे तो बहुत सारे बेनिफिट्स होने हैं। अभी अगर इन चक्करों में पड़ जाओगे तो क्या पता दोनों को सिलेक्शन ना हो, दोनों का ही सिलेक्शन ना हो, तब क्या होगा, तब क्या होगा, दोनों यहीं रह जाओगे, अगली बार नीट देनी पड़ेगी, वापस देनी पड़ेगी। तो अभी थोड़े ढाई महीने रुक जाओ, अपनी इमोशंस का थोड़ा कंट्रोल करो। समझता हूँ ये हार्मोन्स का खेल है सारा, ठीक है, हार्मोन्स का खेल है, आपकी कोई गलती नहीं है, ये उम्र और हार्मोन्स का खेल है, लेकिन थोड़ा सा कंट्रोल कर लो, थोड़ा सा कंट्रोल करो और सात मई को अपन एग्जाम देंगे, उसके बाद में ये सारी बातें करेंगे अच्छे से, ठीक है। एक सेशन करेंगे पूरा कि हाँ कैसे क्या करते हैं वो सारा आपको बताऊंगा, सारा अपना एक्सपीरियंस पूरा शेयर करूंगा। तो पहले अपन पढ़ लेते हैं, उसके बाद में सारी बातें करेंगे। तो ये थोड़ी सी वीडियो थी, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलेंगे, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहो और जैसे भी लगे वीडियो लाइक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Thank you, thank you so much.